हेलो दोस्तों, आज हम लोग GDP का अध्ययन करेंगे। पिछले क्लास में हम लोगों ने राष्ट्रीय आय को पढ़ा था और देखा था कि राष्ट्रीय आय के चार मापदंड है जिसके आधार पर राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है, जिसमें पहला जो था वह GDP था। GDP था। आज वहीं हम GDP को देखने जा रहे हैं। GDP जिसे Gross domesticproduct या सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि यह GDP जो होता है वह क्या होता है, इसको शब्दों में बांधने का प्रयास करते हैं। अगर इसका डेफिनेशन देखें तो एक वित्तीय वर्ष में किसी देश की भौगोलिक सीमा के अंदर उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य जो होता है वह GDP होता है। एक वित्तीय वर्ष का मतलब होता है कि जैसे हमारे देश का वित्तीय वर्ष जो होता है वह एक अप्रैल से स्टार्ट होता है और इकतीस मार्च तक का होता है, तो यह हमारा वित्तीय वर्ष होता है। तो इस वित्तीय वर्ष में किसी भी देश के अंदर यदि किसी भी वस्तु का प्रोडक्शन हो रहा है या सेवा का सृजन किया जा रहा है देश के अंदर, तो सारे जो प्रोडक्शन होगा, जो सेवाएं होगा, उसका कुल अगर मौद्रिक मूल्य निकाल दिया जाए तो वह जो होता है हमारा GDP होता है। इसमें याद रखने वाली एक चीज़ है कि भौगोलिक सीमा के अंदर जो हम मैंने इस परिभाषा में बताया, तो इस भौगोलिक सीमा GDP जब भी आए तो आपके मन में एक घंटी बज जानी चाहिए कि वह भौगोलिक सीमा के अंदर की बात करता है। अब हम लोग राष्ट्रीय आय का दूसरा मापदंड जो था GNP, अब हम लोग GNP को देखेंगे और GNP जो होता है वह gross national product होता है। हिंदी में सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहा जाता है, सकल राष्ट्रीय उत्पाद नेशनल प्रोडक्ट। अगर हम इसे डेफिनेशन के माध्यम से जानें कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद क्या है, तो यह जो होता है वह किसी वित्तीय वर्ष में किसी देश की नागरिकों द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य जो होता है वह GNP होता है। GNP में जो कहा जा रहा है वह वो, वो भी वित्तीय वर्ष में होगा, लेकिन यह जो होगा वह देश के नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तुओं, देश के नागरिकों द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य जो होता है वह GNP होता है। ये रही परिभाषा की बात। और इसमें याद रखने वाली चीज़ है नागरिक द्वारा। इसमें कहा जा रहा है कि नागरिकों द्वारा उत्पादित सेवा या वस्तुओं का प्रोडक्शन, ये दो चीज़ हम लोग याद रखेंगे। जैसे अगर डेफिन अगर GDP की बात होगी तो हमारे दिमाग में घंटी बजना चाहिए कि यह भौगोलिक सीमा के अंदर है, किसी देश की भौगोलिक सीमा के अंदर। जब GNP आए तो हमारे दिमाग में यह चीज़ आ जाना चाहिए कि यह जो होता है वह नागरिकों की बात करता है, नागरिकों द्वारा उत्पादित सेवाओं और वस्तुओं का उत्पादन होता है। अब हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से इसको समझेंगे कि यह चीज़ जो होता है वह क्या होता है। मान लेते हैं कि हम जीडीपी की बात करें कि जीडीपी क्या है, तो जीडीपी जानने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने डिफिनेशन में देखा जो भौगोलिक सीमा के अंदर किसी भी वस्तु का प्रोडक्शन या सेवाओं का सृजन होता है तो वह हमारा जीडीपी होता है। तो मान लेते हैं कि यह जो है यहाँ पे जो मैंने एक बनाया हुआ है देश की, ये मान लेते हैं कि यह देश की सीमा है, देश की सीमा है और यह जो है इंडिया है। किसी भी देश की सीमा के अंदर सिर्फ देशी लोग ही नहीं होते हैं बल्कि विदेशी लोग भी आकर यहाँ पे काम कर रहे होते हैं और वस्तुओं का प्रोडक्शन या सेवाओं का सृजन कर रहे होते हैं। तो यदि जीडीपी की बात की जाए, अगर मैंने इसको भौगोलिक सीमा मान लिया इंडिया का, तो इसमें क ख ग जो होते हैं, डी ई, ये सारे लोग हैं या कोई कंपनी है जो यहाँ पे कार्यरत है, यहाँ पे रहते हैं। तो यहाँ पे अगर हिंदी जो अक्षर मैंने लिखा है क ख ग, आप उससे मान लेंगे कि यह जो है ये इंडियंस है, इंडियन कंपनी है या इंडियन लोग हैं। जबकि ए बी सी डी वाला जहाँ भी आएगा अक्षर लेटर, उसे हम समझ लेंगे कि यह विदेशी शब्द है, विदेशी लोग हैं, विदेशी कंपनियां हैं। तो अगर मान ले कि यह हमारा कंट्री है, इसकी भौगोलिक सीमा है, यह इस भौगोलिक सीमा के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं हम देख रहे हैं कि क है, ख है, ग है और डी भी है और ई भी है। क ख ग जो है वो अपने देश के नागरिक हैं, निवासी है, जबकि डी ई है जो विदेश के हैं, दूसरे देश से आए हुए हैं, फिर भी यहाँ पे प्रोडक्शन देश की सीमा के अंदर है, सेवाओं का सृजन कर रहे हैं, वो सेवाओं का सृजन कर रहे हैं, वे सैलरी पा रहे हैं। तो ये जो होता है ये हमारा ये जीडीपी कहलाएगा, यह जो होगा हमारा जीडीपी कहलाएगा। और यदि हम GNP की बात करें, Gross national product की बात करें, तो Gross nationalproduct सकल राष्ट्रीय उत्पाद में जो होता है, सकल राष्ट्रीय उत्पाद जो होता है वह नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के सृजन का कुल मौद्रिक मूल्य होता है। और यह जो होता है यह किसी भौगोलिक सीमा से संबंध नहीं रखता है, इसमें किसी भी भौगोलिक सीमा का बंदिश नहीं है, इस बात को ध्यान रखेंगे। मैंने यहाँ पे बता दिया था कि जीडीपी में भौगोलिक सीमा की बात होगी, जबकि राष्ट्रीय उत्पाद में हम सिर्फ नागरिक, नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तु और सेवाओं की बात हो रही है। तो यहाँ में नागरिक जो है वो नोटेबल है, ध्यान रखने वाली बात है। तो GNP में जो है भौगोलिक सीमा की बाध्यता नहीं है, केवल नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का ध्यान रखना है। वो नागरिक जो होते हैं वो हमारे देश में भी हो सकते हैं या देश के दूसरे भाग में भी अगर रह रहे हैं, हमारे आ, दूसरे देश में भी रह रहा है, तो वो उनके द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाएं जो है वो भी हमारे राष्ट्रीय उत्पाद GNP में गणना की जाएगी, कैलकुलेट की जाएगी। तो जैसे अगर मान लें कि ये हमारे देश की बात करें तो यहाँ पे अगर हमको राष्ट्रीय उत्पाद निकालना होगा तो राष्ट्रीय उत्पाद निकालने के लिए सबसे पहले यह बात तो ध्यान में रखना होगा कि इसमें भौगोलिक सीमा की बंदिशें नहीं होती है। भौगोलिक सीमा की बंदिशें नहीं होगी तो केवल हम अपने देश की ही बात नहीं करेंगे, बल्कि आ, अपने देश के बाहर जितने भी संसार में, वर्ल्ड में देश है, अगर हमारे हमारे देश के नागरिक अगर वहाँ पे रहते हैं तो वहाँ के द्वारा जो भी वो पैसा कमा रहे हैं तो वो सारी चीज़ें जो होते हैं, हमारी कंपनियाँ दूसरे देशों में काम कर रही है, इंडियन कंपनियाँ, तो वो भी जो होता है वह सकल राष्ट्रीय उत्पाद में कैलकुलेट की जाती है। तो अगर इसमें देखें तो ये हमारा राष्ट्रीय उत्पाद क्या होगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं सकल राष्ट्रीय उत्पाद अगर निकालना हो तो क ख ग ये तो होगा, ये चूंकि नागरिक है, और डी ई जो होगा यह इसमें नहीं होगा क्योंकि ये हमारे देश के नागरिक नहीं है। जबकि दूसरे देश में देख रहे हैं कि यहाँ पे A B C, A B C जो है वो अपने देश के नागरिक नहीं है, तो हम इनको काउंटिंग नहीं करेंगे। घ अंग जो है वे हमारे देश के नागरिक है और ये दूसरे देशों में धन कमा रहे हैं, आय कमा रहे हैं, कोई काज कर रहे हैं, कोई कंपनी चला रहे हैं, तो इनके द्वारा प्राप्त आय जो हो होगी वह राष्ट्रीय उत्पाद में गणना की जाएगी। तो इस प्रकार यदि हम जीडीपी की गणना करें कि जीडीपी में क्या-क्या चीज़ों की गणना की जाएगी, तो जीडीपी जो होता है वह भौगोलिक सीमा की बात करता है, तो इंडिया की बात करेगा, इंडिया की जीडीपी निकालना है तो इंडिया के भौगोलिक सीमा में क्या-क्या है, तो क है तो क लिखेंगे, और किसको ऐड करेंगे इसमें ख को, तो ख को लिखेंगे, ग को ऐड करेंगे तो ग लिखेंगे। और इसमें विदेशी नागरिक भी है भौगोलिक सीमा के अंदर, अगर यहाँ पे सैलरी पा रहे हैं, कोई कंपनी बैठाए हुए हैं, तो इनके द्वारा उत्पादित वस्तु और सेवाओं का प्रोडक्शन जो होता है इसका भी मुद्रा कुल मौद्रिक मूल्य जो है वो कैलकुलेट कर ली जाती है। तो इसमें क ख ग के अलावा डी और ई भी हो जाएगी। तो ये पूरा मिलाकर देसी और विदेशी दोनों को मिला के हमारा जीडीपी बनता है और ये भौगोलिक सीमा के अंदर की बात करता है। जबकि GNP की बात हम लोगों ने समझा कि इसमें भौगोलिक सीमा की बंदिशें नहीं होता है, बल्कि सिर्फ अपने नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तु और सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य होता है। तो नागरिक जो होते हैं वो हमारे देश में भी हो सकते हैं और बाहर वाले देश में भी हो सकते हैं, विदेश में भी हो सकते हैं। तो GNP जो होगा इसमें अपने देश में क ख ग है, अपने नागरिक हैं तो यह होगा, और दूसरे देश में हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे घ अंग जो है दूसरे देशों में काम करने तो घ अंग भी हो जाएगा। तो राष्ट्रीय उत्पाद में आप देख रहे होंगे कि क से अंग तक अर्थात केवल भारतीय ही इसमें सम्मिलित है, जबकि जीडीपी में भारतीय और विदेशी दोनों सम्मिलित है। और इस प्रकार हम लोगों ने जीडीपी और GNP को समझ लिया। अब हम लोग फॉर्मूला की बात करते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास जीडीपी का आंकड़ा है और कहा जाए कि आप इससे GNP निकाल लीजिए, मतलब सकल घरेलू उत्पाद दिया रहे और आप इससे सकल राष्ट्रीय उत्पाद निकाल लीजिए, तो ये निकालने के बाद जो प्राप्त फार्मूला होगा वो हमारे फार्मूला होंगे और ये हमारे एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये बार बार एग्जामों में पूछ लिए जाते हैं। हमको GNP निकालना है जीडीपी से, तो हम क्या करेंगे, जीडीपी जो होता है यह है, मान लीजिए ये जीडीपी है ना, निकाला है कि देसी और विदेशी क ख ग और डी क्या है, ये जीडीपी होता है। हमको निकालना है GNP, मतलब इसी में से GNP निकालना है। तो हमें क्या निकालना है, सिर्फ नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तुओं को निकालना है, सिर्फ नागरिकों को देखना है। तो डी ई जो होते हैं वो क्या है, वे हमारे नागरिक नहीं है, तो इसको क्या करेंगे, निकाल देंगे। तो GDP में से किसको निकाल रहे हैं, डीई को निकाल रहे हैं, डीई को निकाल दिए। और किसको ऐड करेंगे, तो विदेशों में जो अपने नागरिक काम कर रहे हैं उनको ऐड कर देंगे, जैसे घ और अंग। तो हम लोग क्या करेंगे, घ और अंग को ऐड कर देंगे। तो इस प्रकार हमारा सकल राष्ट्रीय उत्पाद जो है प्राप्त हो गया। कैसे समझेंगे, GNP जो हो जाएगा वह GDP हो जाएगा। इसमें से GDP में से हमने डीई को हटा दिया क्योंकि अपने देश के नागरिक नहीं, हम लोग GNP निकाल रहे हैं और GNP का अर्थ होता है अपने नागरिकों की गणना करना। तो GDP में से किसको घटा देंगे, डीई को घटा देंगे, यहाँ से अपने विदेशी नागरिकों को घटा देंगे और किसको जोड़ देंगे, तो विदेशों में काम कर रहे हैं अपने नागरिकों को जोड़ देंगे। तो इस प्रकार GNP का जो फॉर्मूला प्राप्त हो जाएगा वह कुछ इस प्रकार हो जाएगा। देख रहे हैं GDP में से किसको घटाना है, तो विदेशी नागरिकों को घटा देना है और देशी नागरिक जो है उनको जोड़ देना है। तो ये हमारे GNP निकल जाएगा। अब जो हम जिसको निकाल रहे हैं ये कौन लोग होते हैं, ये जो होता है या आयात होगा या निर्यात होगा, इस बात की आप कल्पना करेंगे। यह जो होगा वह आयात होगा। जैसे हमने आ, क्रिकेट के दो महान खिलाड़ियों को अपने यहाँ आईपीएल खेलने के लिए इंपोर्ट किया, तो इंपोर्ट किया तो क्या होंगे, जो भी पैसा कमाएंगे वो हमारे भारत सरकार उनको देगी, तो वो जो होंगे वो कमाएंगे पैसा, तो क्या करेंगे, वो अपने देश में क्या करेंगे, ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये हमारा इंपोर्ट होता है। जैसे हम किसी भी वस्तु का अगर चाइना से दूसरे देशों से इंपोर्ट करते हैं तो हमें क्या होता है, अपना पैसा जो होता है वो दूसरे दे, देशों को देना पड़ता है कि नहीं देना पड़ता है। तो यह हमारा इंपोर्ट होता है। तो इंपोर्ट होता है तो यहाँ पे जो दूसरे देश के नागरिक काम कर रहे हैं डी और ई, वो भी क्या होते हैं, वह इंपोर्ट कहे जाते हैं, वो इंपोर्ट किए हुए हैं, क्योंकि वो जो होते हैं उनको आने से हमारे यहाँ अपना पैसा जो है वो बाहर की तरफ जाता है। जबकि अपने देश के नागरिक जो होते हैं वे बाहर गए हुए तो गए हुए हैं तो वो जो है वो एक्सपोर्ट कहे जाएंगे, क्योंकि वे जो हैं वे पैसा जो सैलरी पाएंगे कमाएंगे, वो जो पैसा होगा वो हम अपने देश में, वो अपने देश में भेजेंगे, अर्थात इंडिया में भेजेंगे। तो इस प्रकार यह एक्सपोर्ट हुआ। जैसे जब भी हम किसी वस्तु का एक्सपोर्ट करते हैं दूसरे देशों को, तो सामान को जब एक्सपोर्ट किया जाता है तो क्या होता है, वहाँ सामान का वैल्यू प्राप्त होता है, पैसा प्राप्त होता है, और पैसा जो होता है वो अपने देश में आता है तो हम उसको एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं। उसी प्रकार हमारे देश का अगर कोई नागरिक दूसरे देशों में काम कर रहा है तो वो जो पैसा कमाएगा अपने देश में ही भेजेगा। तो सेम वही चीज़ अप्लाई कीजिए, तो ये भी क्या हुआ, हमारा एक्सपोर्ट हुआ। तो एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट समझ लिए तो एक फॉर्मूला जो होगा वो हमारा यह प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार हमारा GNP क्या हो जाएगा, तो GDP में से इंपोर्ट को घटा रहे हैं और किसको जोड़ रहे हैं, एक्सपोर्ट को जोड़ रहे हैं।
एक्सपोर्ट को क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं। तो हमारा एक फॉर्मूला प्राप्त हो गया कि GNP जो होता है वह GDP में से इंपोर्ट को घटा दिया जाता है, अर्थात विदेशी नागरिकों को घटा देते हैं जिसका हमने इंपोर्ट किया है, और जबकि एक्सपोर्ट को ऐड कर देते हैं जो हमारे देश के नागरिक बाहर गए हुए हैं और जो पैसा हमारे देश को प्राप्त होता है वो एक्सपोर्ट होता है, तो एक्सपोर्ट को क्या कर लेते हैं, ऐड करते हैं। इस प्रकार हमारा GNP जो हो जाएगा उसका फॉर्मूला प्राप्त हो जाएगा, GDP में से इंपोर्ट को घटाएंगे और एक्सपोर्ट को ऐड कर देंगे आप। इस प्रकार हमारा GNP Ka formula ये प्राप्त हो जाएगा। यह फॉर्मूला जो होता है एग्जाम्स में बार-बार पूछा जाता है।